क्या आप नहाने के लिए गर्म पानी का प्रयोग करते हैं और इसके लिए आप गैस गीजर का प्रयोग कर रहे हैं तो आपको सावधान हो जाने की जरूरत है। यदि गैस गीजर बाथरूम में ही लगा है तो और भी चिंता की बात है, आपकी जरा सी लापरवाही जानलेवा हो सकती है। नमस्कार, मैं विवेक कुमार, आप देख रहे हैं the nation times. Gas geyser की जहरीली गैस से हरियाणा के हिसार में दो मासूमों को अपनी जान गंवानी पड़ी। ये मामला हिसार के तलाकी गेट के पास श्री श्याम गली का है, जहां सिंघल परिवार बीते सोमवार को गुरूग्राम में एक शादी समारोह में शामिल होने की तैयारियों में जुटा हुआ था। इस मौके पर घर के दो मासूम बच्चे 13 वर्षीय माधव और 9 वर्षीय सोहम अपने बालों की कटिंग करवाकर घर लौटते हैं और नहाने के लिए बाथरूम में चले जाते हैं। दोनों भाई अक्सर रविवार के दिन छुट्टी होने के कारण आराम से एक साथ बाथरूम में नहाते हैं। आज भी ऐसा ही हुआ। अंदर पानी गर्म करने के लिए गैस गीजर लगा हुआ है। दोनों भाई इसे ऑन कर नहाने की तैयारी शुरू कर देते हैं। देर होती देख बच्चों की मां हिमानी ने आवाज लगाई, बेटा जल्दी करो, कितनी देर से नहा रहे हो? बाथरूम से आवाज आती है, मम्मी शादी में जाना है, ठीक से नहाने दो। इस बीच मां भी अपने काम में व्यस्त हो गई। पांच मिनट तक सब ठीक था। इस बीच बच्चों ने बाथरूम का दरवाजा खोल दिया था, लेकिन वे बाहर नहीं आए थे। मां ने जब बाथरूम में जाकर देखा तो दोनों ही बच्चे अचेत अवस्था में फर्श पर पड़े थे। इसके बाद दोनों ही बच्चों को बाथरूम से बाहर लाया जाता है और हिमानी अपने पति सौरभ सिंघल को पुकारती है। बच्चों के हाथ पैर मसले जाते हैं। इस दौरान एक बच्चे की आंख खुलती है, फिर हमेशा के लिए बंद हो जाती है। माता-पिता तुरंत बच्चों को अस्पताल लेकर पहुंचते हैं, जहां चेकअप के बाद डॉक्टर दोनों भाइयों को मृत घोषित कर देते हैं। जिस घर में खुशियों में शरीक होने की तैयारियां चल रही थीं, वहां मातम छा जाता है। संभवतः गैस गीजर से निकली जहरीली गैस ने दोनों भाइयों को मौत की नींद सुला दिया और एक हंसते खेलते परिवार के दो चराग बुझा दिए। गौरतलब है कि सौरभ उर्फ सोनू सिंघल और मां हिमानी के सिर्फ दो बेटे मासूम सोहम सिंघल और माधव सिंघल थे। दोनों ही अपने परिवार की जान थे। दोनों के एक साथ चले जाने का गम कुछ इस कदर है कि परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। दोनों मासूमों में इतना प्रेम था कि एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते थे। एक साथ खेलना, पढ़ना और घूमना पसंद था। इनकी चहलकदमी, हंसी ठिठोली और मासूम चेहरा अब तो परिजनों की यादों में ही रह गया है। हिसार में हुआ यह हादसा कोई पहला नहीं है। इससे पहले भी गैस गीजर ने मौत का तांडव किया है। यह खबर देखिए जो श्री गंगानगर राजस्थान से है, जहां महज चार दिनों में गैस गीजर ने कई लोगों की जान ले ली। यहां एक सप्ताह के दौरान चार लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी।
जौनपुर, उत्तर प्रदेश में विवाहिता की गैस गीजर ने जान ले ली। तीन वर्ष पहले ही उसकी शादी हुई थी। बाथरूम में नहाते हुए दम घुटने से महिला की मौत हो गई। यह खबर उत्तर प्रदेश के सहारनपुर से है, जहां शिक्षक की नहाते समय दम घुटने से मौत हो गई। इनके बाथरूम में भी गैस गीजर लगा हुआ था। इसी प्रकार की बहुत सी खबरें हैं जो देश भर के कोने-कोने से आ रही हैं और आती रहती भी हैं। एक्सपर्ट्स की मानें तो गैस गीजर बाथरूम से बाहर लगा होना चाहिए। वेंटिलेशन के लिए खिड़कियां खुली होनी चाहिए और एग्जॉस्ट फैन चलता रहना चाहिए। नहाने से पहले बाल्टी में पानी भर लें और दरवाजा खुला रखें। विशेष रूप से बच्चों को गैस गीजर का प्रयोग स्वयं ना करने दें। दरअसल एलपीजी जलने से ऑक्सीजन का स्तर कम हो जाता है। गीजर से कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है जो कि जहरीली होती है और गंधहीन भी होती है। यह गैस जब गर्म पानी की भाप के साथ मिलती है तो गैस का एक चैम्बर बन जाता है। यदि बाथरूम में रोशनदान नहीं है तो दम घुटने से किसी की भी मौत हो सकती है। हम अपने दर्शकों से बस इतना ही कहना चाहेंगे कि यदि आपके घर में भी गैस गीजर लगा हुआ है तो इसका प्रयोग करने के लिए जरूरी सावधानियां बरतें, अपना और अपनों का ख्याल रखें, खुश रहें, आबाद रहें और देखते रहें द नेशन टाइम्स। यदि आपने द नेशन टाइम्स को subscribe नहीं किया है तो अभी कर लीजिए। इस खबर पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो समाज में जागरूकता के लिए इसे शेयर जरूर कीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार।